आप सभी लॉ स्टूडेंटों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग हमारे वीडियो की थंबनेल में देख चुके होंगे, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को बी ए एल एल बी सातवें सेमेस्टर एग्जामिनेशन दिसंबर 2023 और 2024 के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं कि आपके एग्जाम में किस तरह के प्रश्न पूछे गए थे और आने वाले समय में जब आपका एग्जाम होगा तो इसी प्रकार के प्रश्न ही पूछे जाएंगे। और आपको हमारे वीडियो की प्लेलिस्ट पर चले जाना है, वहाँ पर प्रत्येक सेमेस्टर के L L B, B A L L B, L L M, B com L L B, B B A L L B के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। आज का जो सब्जेक्ट है local Self Government यानी कि स्थानीय शासन। यह जो सब्जेक्ट है स्थानीय शासन वह बी ए एल एल बी सातवें सेमेस्टर में है। अगर आप बी ए एल एल बी कर रहे हो तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स या फिर प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर की Pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम अपना WhatsApp नंबर दे देंगे, तो आप हमें मैसेज कर सकते हो WhatsApp पर। एग्जाम में जो आपको समय दिया जाता है तीन घंटे का दिया जाता है और पेपर पूछा जाता है साठ नंबर का, जिसमें आपको दस प्रश्न दिए जाते हैं और पांच प्रश्न आपको करने पड़ते हैं। प्रत्येक प्रश्न बारह नंबर का होता है। दोस्तों आप यह मत देखिए कि यह किस यूनिवर्सिटी का पेपर है, आप तो अपने सब्जेक्ट देखिए। अगर आपका यही सब्जेक्ट है तो इन्हीं क्वेश्चन पेपर के जो प्रश्न दिए गए हैं इन्हीं को तैयार कर लीजिए और वीडियो प्लेलिस्ट में आपको तीन चार साल पुराने पेपर मिल जाएंगे। अगर आपने उन्हें तैयार कर लिया तो मैं गारंटी देता हूँ एक भी प्रश्न बाहर से नहीं पूछा जाएगा। जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे इन्हीं पेपर से ही पूछे जाएंगे। चलिए अब हम जानते हैं, पहला प्रश्न पूछा गया था, स्थानीय शासन की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए एवं स्थानीय शासन और स्थानीय शासन के मध्य अंतर कीजिए। इसके बाद दूसरा प्रश्न पूछा गया, नगरीकरण को परिभाषित कीजिए एवं उसकी प्रमुख विशेषताओं को विस्तार पूर्वक समझाइए। इसके बाद तीसरा प्रश्न पूछा गया, तिहत्तरवां एवं चौहत्तरवां संविधान संशोधन को विस्तार पूर्वक समझाइए। यानी कि तीसरे प्रश्न में आपसे पूछा गया था जो संविधान में संशोधन हुआ था तिहत्तर नंबर का और चौहत्तर नंबर का, उसको समझाना है आपको विस्तार पूर्वक। इसके बाद चौथा, मध्य प्रदेश के संदर्भ में त्रिस्तरीय पंचायती राज्य व्यवस्था को समझाइए। यानी कि मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज्य व्यवस्था कैसी है उसके बारे में पूछा गया था। इसके बाद पांचवा प्रश्न पूछा गया, ग्राम सभा को परिभाषित कीजिए, इसके क्या कार्य है, व्याख्या कीजिए। यानी कि ग्राम सभा के बारे में पूछा गया था। आर्टिकल 40 में ग्राम सभा के बारे में परिभाषित किया गया है भारतीय संविधान के, उसी के बारे में लिखना था। इसके बाद छठवां, वे कौन से तरीके हैं जिन्हें शासन स्थानीय संस्थाओं को नियंत्रित करने के लिए लाता है। इसके बाद सातवां प्रश्न पूछा गया, नगरीय निकाय की आय के प्रमुख स्रोतों का वर्णन कीजिए। आठवां, पंचायती राज्य अधिनियम 1961 के अंतर्गत नगर पालिका परिषद की संरचना एवं कार्यों की व्याख्या कीजिए। इसके बाद नौवां प्रश्न पूछा गया था, प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण संबंधी स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात उठाए गए कदमों की व्याख्या कीजिए, विकेंद्रीकरण। इसके बाद दसवां प्रश्न पूछा गया, निम्न में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पहला, बलवंत राय मेहता समिति के सुझाव पर। दूसरा, अशोक मेहता समिति के सुझाव। तीसरा, सामुदायिक विकास कार्यक्रम। किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखने के लिए पूछा गया था दसवें प्रश्न में। इस प्रकार दोस्तों बी ए एल एल बी सातवें सेमेस्टर Self Government यानी कि स्थानीय शासन में यही दस प्रश्न पूछे गए थे। अगर आपने इन्हें तैयार कर लिया तो मैं गारंटी देता हूँ कम से कम तीन या चार प्रश्न तो इसी पेपर से पूछे जाएंगे। अगर आपको किसी सब्जेक्ट के नोट्स या फिर Pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर मिल जाएगा, आप हमें मैसेज भी कर सकते हो। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे इस वीडियो में कमेंट करें, अपनी राय बताएं।
कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।